Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपको पढ़ाने के लिए आई हूँ आपकी क्लास ट्वेल्थ की बुक vitan bhag 2 का द्वितीय अध्याय जूझ, जिसे लिखा है आनंद यादव जी ने। ये कहानी है खुद उन्हीं की कि किस तरीके से उन्हें पढ़ने के लिए कितना जूझना पड़ा है, कितना संघर्ष करना पड़ा है, ये सब चीजें इन्होंने इस पाठ के अंतर्गत हमारे सामने रखी है। ये एक आत्मकथा तरीके की है, आत्मकथात्मक है, खुद लेखक का ही है, तो हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। यह अंश लेखक के बहुचर्चित आत्मकथात्मक उपन्यास का है, यानी कि खुद अपने बारे में वो जो बता रहे हैं वो एक उपन्यास के माध्यम से उन्होंने रखा था, ये उसी का एक अंश है, पूरा नहीं है, सिर्फ एक अंश हमारे सामने प्रस्तुत किया गया। अंश मतलब एक हिस्सा। यह एक किशोर के देखे और भोगे हुए गंवार जीवन के खुरदरे यथार्थ और उसके रंगारंग परिवेश की विश्वसनीय जीवंत कथा है। यानी एक व्यक्ति, यानी एक बच्चा जो है, उसने गांव के गंवार चीजों, गंवारन को जो होते हैं, गंवार लोग होते हैं जो पढ़ाई को ज्यादा महत्व नहीं देते, उनके और जीवन के खुरदुरे अर्थात यानी कि बहुत ही मुश्किल वास्तविकता को उसके रंगारंग परिवेश में ढाला और उसकी विश्वास को सारा सारी चीजें जीवंत करके जो है लेखक ने हमारे सामने रखी हैं। इस अंश में हर स्थिति में पढ़ने की लालसा लिए धीरे धीरे साहित्य, संगीत और अन्य विषयों की और बढ़ते किशोर के कदमों की आकुल आहट सुनी जा सकती है। तो इसमें हम ये देखेंगे कि एक बच्चा जो है वो किस तरीके से पढ़ने की लालसा में, वो पढ़ना चाहता है हर हाल में, और जब वो पढ़ने लगता है तो धीरे धीरे वो साहित्य की तरफ, संगीत की तरफ बढ़ता है और कितने ही मधुर ढंग से हर एक एक चीज को वो सीखता चला जाता है। लेखक के पिता ने उसे पाठशाला जाने से रोक दिया था। अब यहाँ लेखक खुद की बात हो रही है, तो क्या था, लेखक को उसके पिता ने पाठशाला यानी कि स्कूल जाने से रोका था तथा खेती के काम में लगा दिया। उसका मन पाठशाला जाने के लिए तड़पता था, परंतु वह पिता से कुछ कहने की हिम्मत नहीं रखता था। उसे पिटाई का डर था। उसे विश्वास था कि खेती में कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि क्रमशः इससे मिलने वाला लाभ घट रहा है। पढ़ने के बाद नौकरी लगने पर उसके पास कुछ पैसे आ जाएंगे। तो अब क्या था, उसके पिता ने जो है उसकी पढ़ाई लिखाई छुड़ा दी थी और उसको खेती के कामों में लगा दिया था कि तुमको पढ़ने से कोई फायदा नहीं लिखा। लेकिन वो जानता था कि इस खेती के कामों से मुझे कुछ नहीं होना, क्योंकि क्रमशः यानी हर क्रमशः मतलब हर साल उस खेती से मिलने वाला लाभ घट रहा था। कभी कुछ मिलता, फिर उसके बाद और कम हो गया, कम होता, धीरे धीरे कम होता जा रहा था। तो उसे ये उम्मीद थी कि अगर मैं पढ़ जाऊंगा तो कहीं नौकरी लग जाएगी और हम कुछ पैसे कमा लेंगे।
दिवाली के बाद ईख पेरने के लिए कोल्हू चलाया जाता था, यानी दिवाली के बाद जो है गन्ने की कटाई होती थी, गन्ना कटता था, फिर उसे कोल्हू में डाला जाता था। कोल्हू में डालने से रस निकलता है उसका, गन्ने का रस निकलेगा, उसी से तो गुड़ बनता था, तो चलाया जाता, क्योंकि उसके पिता को सबसे पहले गुड़ बेचना होता था ताकि अधिक कीमत मिल सके। तो वो चाहते थे कि मैं सबसे ज़्यादा सबसे पहले मार्केट में गुड़ बेच दूं तो मुझे अधिक से अधिक कीमत, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर मैं पहले लेके पहुंच जाऊंगा तो सब सबसे पहले मेरा ही खरीदेंगे और मेरा सारा गुड़ बिक जाएगा और मुझे ज़्यादा पैसे मिल जाएंगे। हालांकि पहले ईख काटने से उसमें रस कम निकलता था, इस वर्ष लेखक के पिता ने उसे और जल्दी कार्य शुरू कर दिया। अब क्या होता है, ईख यानी कि जो गन्ना होता है, जब तक वो पूरी तरह पक ना जाए तो उसमें से रस नहीं निकलता पूरी तरह। अगर आप उसे जल्दी काट दोगे तो उसमें कम रस निकलेगा। अब पिता को पहले बेचना था तो उसने पहले ही, समय से पहले ही ईख को कटवा दिया कि पहले काट लो, अब उसमें रस कम निकला, ताकि अब उनके बेटे ने इसलिए शुरू किया कि पहले शुरू कर दो, उनका पिताजी चाहते थे ताकि हमको जल्दी काम, जल्दी पैसा मिल जाए। अतः ईख पेरने का काम सबसे पहले संपन्न हो गया, मतलब सबसे पहले जो ईख काट के उसको निकाल डालने का काम था, रस निकालने का, वो सबसे पहले काम हो चुका था। एक दिन लेखक की माँ धूप में कंधे कंजे थाप रही थी और वह बाल्टी से पानी भर भर के दे रहा था। तो गाय का जो गोबर होता है उसको कंडे थापे जाते हैं, उससे चूल्हे में आग लगाई जाती है ताकि जो है खाना वाना पक सके। तो उस गोबर को थाप रहे थे और लेखक जो है पानी भर भर के बाल्टी में दे रहे थे। माँ का मूड अच्छा देखकर लेखक ने माँ से पढ़ाई की बात की। माँ ने अपनी लाचारी प्रकट करते हुए कहा कि टेढ़ी पढ़ाई लिखाई की बात करने पर वह बरहेला सुअर की तरह गुर्राता है। तो उन्होंने क्या बोला कि मैं उस उनको मूड अच्छा लगा तो उन्होंने बोला चलो अपनी माँ से पढ़ाई के लिए, मतलब मैं फिर से पढ़ाई करना चाहता हूँ। तो उसकी माँ ने बोला कि मैं तो लाचार हूँ, अगर मैं पढ़ाई के लिए तुम्हारे पिताजी से बोलूँगा तो जैसे एक सुअर नहीं होता, जंगली सुअर जो है वो दौड़ा लेता है, उसी तरीके से वो गुर्राने लगेगा और मेरे ऊपर चिल्लाने लगेंगे। लेखक ने सुझाव दिया कि वह दत्ताजी राव सरकार से उनकी पढ़ाई के बारे में बात करें। माँ तैयार हो गई। वह बच्चे की तड़पन समझती थी, अतः रात को लेखक की पढ़ाई के संबंध में बात करने के लिए दत्ताजी राव देसाई के पास गई और उनसे सारी बात की। तो गांव के जो प्रधान होते हैं, जिनकी सभी इज्जत करते हैं, वो थे दत्ताजी राव देसाई। तो यहाँ पर लेखक ने बोला कि माँ उनसे बात करिए तो शायद मेरी पढ़ाई के लिए पिताजी मान जाए। माँ तैयार हो जाती है और रात में दत्ताजी राव के पास पहुंच जाती है अपने बेटे की पढ़ाई के लिए बात करने के लिए। उसने यह भी बताया कि दादा सारे दिन बाजार की रमाबाई के पास गुजार देते हैं। तो यहाँ बेटे ने ये बताया, माँ ने ये बताया कि पूरा दिन तो जो है वो रमाबाई के पास वहां बाजार में गुजार देते हैं और बच्चे को यहाँ खेत में लगा दिया है।
वह खेती का काम नहीं करता, उसने बच्चे की पढ़ाई इसलिए बंद कर दी ताकि वह सारे गांव भर में आजादी से घूमता रहे। यह बात सुनकर देसाई चिढ़ गए। चलते चलते लेखक ने यह भी कहा कि यदि वह अब भी पढ़ने लगे तो दो महीने में पांचवी पास कर लेगा और इस तरह उसका साल बच जाएगा। तो उसने यहाँ पर उसकी माँ ने दत्ताजी राव से बताया कि वो पूरा दिन जो है घूमना चाहता है, इसलिए अब उसके पिता के लिए घूमना चाहता है, इसलिए उसने बच्चे की पढ़ाई छुड़वा के उसे खेती के कामों में लगा दिया है। तो जब ये चीज़ दत्ताजी राव को पता चलती है तो वो बहुत गुस्सा आ जाते हैं। तो बोल तो जो लेखक होते हैं जब वो चलने लगते हैं तो वो बोलते हैं कि अगर अभी भी उनकी पाँचवीं में आप एडमिशन करा दोगे तो दो महीने के अंदर वो पास कर लेंगे, दो महीने में सारी पढ़ाई जितनी अभी तक उनकी छूटी है सारी कवर कर लेंगे और वो पाँचवीं पास कर लेंगे, इससे उनका साल बर्बाद होने से बच जाएगा। पहले ही उसका एक साल खराब हो चुका था। राव ने लेखक से कहा कि घर जाने पर दादा को मेरे पास भेज देना और घड़ी भर बाद तुम भी आ जाना। तो अब दत्ताजी राव क्या बोलते हैं कि तुम जब पिताजी तुम्हारे घर आए तो उन्हें तुम मेरे पास भेज देना और जब वो आ जाए तो उसके कुछ मिनटों बाद तुम भी चले आना। माँ बेटा ने राव को सचेत किया कि हमारे आने की बात उसे ना पता चले। तो दोनों ही माँ बेटा ने बताया कि हम यहाँ आए ये चीज़ उनके पिता को नहीं पता हो चलनी चाहिए, नहीं तो फिर वो गुस्सा आएगा वापस, तो ये नहीं बताना। राव ने उन्हें निर्भय होकर जाने को कहा। रात को दादा घर पर मालिक दिखाई नहीं दिया, खेत में आ जाने पर इधर भेजना। तो उन्होंने बोला, दत्ताजी राव ने बोला कि ठीक है तुम लोग निर्भय होके जाओ। रात में भाई वो वापस घर आया जब उनके पिताजी, तो उन्होंने बोला कि मालिक ने तुमको बुलाया है, दत्ता मालिक यानी कि दत्ताजी राव ने तुमको बुलाया है कि तुम घर पर जाओ, खेत से जब तुम आ जाना तो तुम उन्होंने तुम्हें वहां पे बुलाया है। यह सुनकर दादा सम्मान की बात समझ के तुरंत चल दिया। उन्होंने सोचा कि वो जरूर हमें कुछ अच्छा सा सम्मान देना चाहते हैं, सम्मानित करना चाहते हैं, इसलिए मुझे बुलाया है, तो वो तुरंत ही चला जाता है वहां पे। आधे घंटे बाद लेखक उन्हें खाने के लिए बुलाने चला आता है। राव ने लेखक से पूछा कि कौन सी कक्षा में पढ़ता है रे तू? लेखक ने बताया कि वह पांचवी में पढ़ता था, पर, पर अब स्कूल नहीं जाता क्योंकि दादा ने मना कर दिया। उन्हें खेती में पानी लगाने वाला चाहिए था। राव ने दादा से पूछा तो उसने लेखक के कथन को स्वीकार कर लिया। अब क्या था, जब पिताजी उनके वहां पहुंच गए उसके आधे घंटे बाद लेखक पहुंच गए। तो जैसे ही पहुंचे, भाई इस बहाने से पूछे कि माँ ने खाना खाने के लिए बुलाया है, तो तुरंत ही जैसे वो तो प्लान था कि भाई पिताजी आएंगे उसके थोड़ी देर बाद वो आएगा, तो यहाँ पे बहाना भी तो चाहिए था, तो उन्होंने बताया कि माँ ने खाना खाने के लिए बुलाया, खाना खाने चलिए। तो जैसे ही वो सामने आते हैं तो तुरंत दत्ताजी राव जो है वो लेखक से पूछते हैं कौन सी कक्षा में पढ़ते हो, तो वो बोला कि पांचवी में पढ़ता था, मगर दादा ने हटा दिया क्योंकि उन्हें खेत में पानी लगाने वाला कोई चाहिए था, इसलिए उन्होंने हमारी पढ़ाई छुड़ाई दी।
राव ने दादा से पूछा जब ये चीज, तो दादा ने स्वीकार करी कि हाँ मैंने छुड़ा दिया है। देसाई ने दादा को खूब फटकार लगाई और कहा, तुम्हारा ध्यान खेती में नहीं है, बीबी बच्चों को खेत में जोतकर खुले सांड की तरह घूमता है तथा अपनी मस्ती के लिए लड़के के जीवन को बलि चढ़ा रहा है। तो दत्ताजी राव ने उसके पिता को खूब डांटा कि तुम पूरा दिन जो है अपनी आजादी से घूमते हो और बच्चे और बीबी को खेत में लगा दिया है और अपने मस्ती के लिए तुम अपने बच्चे के जीवन को बर्बाद कर रहे हो। उसने लेखक को कहा कि तू सवेरे पाठशाला जा तथा मन लगाकर पढ़, यदि यह मना करे तो मेरे पास आना, मैं तुझे पढ़ाऊंगा। लेखक ने के पिता ने उस पर गलत आदतों का आरोप लगाया। अब क्या है, दत्ताजी राव ने तुरंत लेखक से बोला कि सुबह से तुम स्कूल, सुबह स्कूल जाना और अगर ये मना करते हैं तो मेरे पास आना, तब मैं इसको अच्छे से डांट लगाऊंगा। तो अब इससे बचने के लिए लेखक के जो पिताजी थे उसने लेखक पे झूठे आरोप लगाने शुरू किए। क्या आरोप लगाने शुरू किए कि ये जो कंडे बनाए जाते हैं उनको बेच देता है, उनसे पैसे कमाता है, चारा बेच देता है, बैलों का जो चारा रहता है उसको बेच देता है, उससे पैसे कमाता है, सिनेमा देखने जाता है और जुआ खेलता है, खेती व घर के काम पर ध्यान नहीं दे नहीं देना चाहता, इसलिए ये सारे ये काम करता है, इसीलिए इसका स्कूल छुड़ाया है। लेखक ने अपने उत्तर से उन्हें संतुष्ट कर दिया। अब लेखक ने जो उत्तर दिया उससे दत्ताजी राव संतुष्ट हो गए कि यहाँ पर लेखक के पिता झूठ बोल रहे हैं और लेखक एकदम सच बोल रहा है, क्योंकि वो बोलते हैं कि मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करता, मैं तो विद्यालय जाना चाहता हूं पढ़ने के लिए, मैं कोई ऐसा काम गलत नहीं करता हूं। देसाई ने पूछा कि कभी ना पास तो नहीं हुआ है? तो उन्होंने देसाई ने तुरंत उनके बेटे से पूछा, यानी कि लेखक से पूछा, कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि तुम फेल हो गए हो, किसी साल में ऐसा हुआ है क्या तुम फेल हो गए थे? लेखक ने मना करने पर उसे पाठशाला जाने का आदेश देकर घर भेज दिया। तो लेखक ने मना किया, नहीं, कभी कोई ऐसा दिन नहीं, ऐसा साल नहीं गया जिस साल मैं फेल हुआ हूं। तो तुरंत ही देसाई कहते हैं कि ठीक है, कल से तुम पाठशाला जाना और अभी तुम घर जाओ। उसको घर भेज दिया जाता है। बाद में उसने रत्नप्पा को समझाया, रत्नप्पा ना यानी कि लेखक के पिताजी, उनको समझाया। दादा ने भी पाठशाला भेजने की हामी भर दी। बाद में पिताजी ने भी बोला कि अच्छा ठीक है, तुम भी पाठ जाओ, पाठशाला जाने दो। घर आकर दादा ने लेखक से यह वचन लिया। अब जब वो घर आए तो उन्होंने लेखक से कुछ बातें का वचन लिया कि स्कूल तो तुम जाओगे लेकिन तुम्हें कुछ और चीजों का भी वचन देना होगा। उसके लिए क्या था कि दिन निकलते ही खेत पर जाना, यानी कि सुबह सुबह तुम्हें खेत पर जाना होगा और वहीं से पाठशाला पहुंचना। पहले खेत जाओगे, वहां पे देखोगे, फिर उसके बाद तुम पाठशाला जाओगे। पाठशाला से छुट्टी होते ही घर में बस्ता रखकर सीधे खेत पर आकर घंटा भर ढोर चलाना चराना। मतलब जब तुम पाठशाला से आओगे घर पे बस्ता रखना और वापस खेत में आना और जितने भी जानवर हैं उनको चराने के लिए लेके जाना। और खेतों में ज्यादा काम होने पर पाठशाला से गैर हाजिरी रहना। जब खेतों में ज्यादा काम होगा तो तुम्हें पाठशाला उस दिन नहीं जाना होगा, उस दिन तुम्हें छुट्टी लेनी पड़ेगी। लेखक ने सभी शर्तें स्वीकार कर ली। लेखक ने सारी चीजें मान ली कि अच्छा ठीक है, जब जब ऐसा मैं ऐसा ही करूंगा, मुझे बस पाठशाला जाने दीजिए। लेखक पांचवी कक्षा में जाकर बैठने लगा। कक्षा में दो लड़कों को छोड़कर सभी नए थे।
वह बाहरी अपरिचित जैसा एक बेंच के एक सिरे के एक कोने पर जा बैठा। अब दूसरे दिन से वो जाकर पांचवी क्लास में बैठने लगे। वहां सिर्फ दो बच्चे उनके परिचित थे, बाकी सब नए आ चुके थे। तो अब सब नए थे इसलिए वो एक बेंच पे जाके चुपचाप बैठ गए। वह पुरानी किताबों को ही थैले में भर लाया। कक्षा के शरारती लड़कों ने उसका मजाक उड़ाया और उसका गमछा छीनकर मास्टर जी की मेज पर रख दिया। फिर उसे सिर पर लपेटकर मास्टर जी की नकल उतारनी शुरू कर दी। तभी मास्टर आ गए। अब क्या था, वो पुरानी किताबें ही ले आया था जो पांचवी में पहले पढ़ रहा था, जिसकी वजह पढ़ रहा था, फिर एक साल का उसे गैप हो गया था, तो उस वो उन्हीं किताबों को ले आया। बच्चे उसका मजाक उड़ाने लगे, मैं पुरानी किताबें लेके आए। उसका जो गमछा था, मतलब एक होता है ना बांधा जाता है ऐसे करके, उसको ले जाके मास्टर की शीट पे रखा, मास्टर की नकल, तभी मास्टर साहब आ जाते हैं। लेखक ने उसे सब कुछ बता दिया। लेखक ने मास्टर साहब को सब कुछ बता दिया कि ये लोग सब बच्चे ऐसे ऐसे कर रहे थे। बीच की छुट्टी में लड़कों ने उसकी धोती खोलने की कोशिश की, परंतु असफल रहे। अब बीच में, अब उस समय तो मास्टर से शिकायत कर दी थी तो उसका बदला लेना था, तो जब लंच ब्रेक होता है ना, तो वो बीच की छुट्टी होती है, उस समय जो है ना उन लड़कों ने इसको फिर परेशान करने, धोती पहनी जाती थी पहले, तो उस धोती को खींचने की कोशिश करी, खोल दें ताकि इसकी बेइज्जती हो, लेकिन ऐसा नहीं होता है, वो बच जाते हैं। वे उसे तरह तरह से परेशान करते रहे। उसका मन उदास हो गया। उसने माँ से नई टोपी व दो नाड़ी वाली चड्डी मैल खाऊ रंग की मंगवा ली। अब क्या था, अब उसे तरह तरह से परेशान करते थे बच्चे, तो भाई बड़ा परेशान हो गए। तो उसने माँ से बोला, माँ से बोला कि मुझे एक टोपी ला के दो। तो क्या उसने बोला, माँ से नई टोपी लाने को लिए बोला, और दो नाड़ी वाली, दो नाड़ी वाली मतलब बेल्ट वाली जो है, बेल्ट वाली पैंट लाने की, दो नाड़ी वाली पैंट होता है जिसमें दो पैर होते हैं, पैर होते हैं ना दो, तो उसको बोला दो नाड़ी वाली जो है पैंट लाने के लिए बोला। मैल खाऊ रंग, मैल खाऊ रंग मतलब ग्रे कलर की जो है पैंट लाने के लिए बोला। धीरे धीरे लड़कों से परिचय बढ़ गया। मंत्री नामक मास्टर आए। तो अब क्या, धीरे धीरे भाई बच्चों से शुरू शुरू में सभी नए नए में परेशान करते हैं, मगर धीरे धीरे मित्रता होते ही सब ठीक हो गया। फिर एक मास्टर आए जिनका नाम मंत्री था। वे छड़ी का उपयोग नहीं करते थे, अर्थात वो छड़ी से नहीं मारते थे। तो कैसे मारते थे वो? वे लड़कों की पीठ पर घूंसा लगाते थे, मतलब घूंसा बनाते थे और लड़कों की पीठ पर कस के मार देते थे, उससे बहुत चोट आती थी। शरारती लड़के उनसे बहुत डरते थे। वे गणित पढ़ाते थे। जो शरारती लड़के थे भाई वो डेली मार खाने वाले, तो वो मास्टर जी से बहुत डरते थे। और जो है वो मास्टर जो आए थे मंत्री, वो क्या पढ़ाते थे? वो मैथ्स पढ़ाते थे। इस कक्षा में बसंत पाटिल नाम का कमजोर शरीर वाला होशियार लड़का था। वह शांत स्वभाव का था तथा हमेशा पढ़ने में लगा रहता था।
तो क्या हुआ, एक लड़का था जो एकदम कमजोर, दुबला पतला था, लेकिन दिमाग का बहुत तेज था, पढ़ने में तेज था और वो हमेशा चुपचाप शांत बना रहता था। मास्टर ने उसे कक्षा मॉनिटर बना दिया। लेखक भी उसकी तरह पढ़ने लगा। वह अपनी कॉपी किताबों को व्यवस्थित रखने लगा। शीघ्र ही वह गणित में होशियार हो गया। दोनों में दोस्ती हो गई। मास्टर ने लेखक को आनंदा कहने लगे। तो अब क्या हुआ, वो लड़का जो है ना वो बहुत अच्छा था पढ़ने में, जो, जो दुबला पतला सा था, तो वो क्या था, पढ़ने में अच्छा था, गणित भी अच्छी थी। तो हमारे जो लेखक थे उन्होंने उससे दोस्ती कर ली और दोस्ती करने से इनकी भी गणित बहुत अच्छी हो गई। जब गणित अच्छी हो गई तो मास्टर भी बहुत खुश हो गए। तो अब उनको आनंदा कहकर, लेखक को आनंदा कहकर, भाई उनका नाम आनंद यादव था ना, तो आनंदा कहकर लेखक उनको, लेखक को बुला, बुलाने लगे थे मास्टर जी। अब उसका मन पाठशाला में लगने लगा था। पहले तो भाई बच्चे परेशान करते थे तो भाई लेखक का मन पाठशाला में नहीं लगता था, लेकिन अब मन लगने लगा था। सौंदलेकर कर मास्टर मराठी पढ़ाते, तो एक एक और मास्टर थे, वो क्या नाम था, सौंदलेगर गेकर। तो ये जो थे वो मराठी भाषा पढ़ाते थे। पढ़ाते समय वह स्वयं रम जाते थे। जब मराठी पढ़ाते थे तो उसी में खो जाते थे। सुरीले कंठ, छंद व रसिकता के कारण वे कविता बहुत अच्छी पढ़ते थे। मतलब बहुत ही सुरीला गाते थे, छंद का उच्चारण बहुत अच्छा था, तो जब पढ़ते थे तो सबको बड़ा अच्छा लगता था। उन्हें मराठी व अंग्रेजी की अनेक कविताएं याद थी। वे कविता के साथ साथ ऐसे के साथ ऐसे जुड़े थे कि अभिनय करके भाव बोध करते वे स्वयं भी कविता रचते थे। तो मतलब कविताएं वो अंग्रेजी और मराठी की पढ़ते थे तो उन्हें एक्ट करके भी बताने लगते थे। उन्होंने खुद ने भी बहुत सी रचनाएं लिखी थी, बहुत सी कविताएं उन्होंने खुद भी लिखी थी। लेखक उनसे बहुत प्रभावित था। खेत पर पानी लगाते समय या ढोर चराते समय वह मास्टर के अनुसार ही कविताएं गाता था। वह उन्हीं की तरह अभिनय करता, उसी तरह उन्हें अनुभव हुआ कि ये अन्य कविताएं भी इसी तरह पढ़ी जा सकती। लेखक को महसूस हुआ कि पहले जिस काम को करते हुए उन्हें अकेलापन खटकता था, अब वह समाप्त हो गया है। उसे एकांत अच्छा लगने लगा। एकांत के कारण वह ऊंचे स्वर में कविता गा सकता था, नृत्य कर सकता था। अब क्या हुआ भाई, लेखक तो अपने टीचर से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, तो अब खेतों के जो काम थे, जैसे पानी डालना है, मवेशियों को चराना है, उस समय वो कविता गाने लगे, जो कविताएं थी। अब उन्होंने सोचा जब हम यही कविता गा सकते हैं तो हम बाकी और सारी कविताएं भी गा सकते हैं, तो उन्होंने वो भी करना शुरू कर दिया। ये सारी चीज़ें भैंस चराते समय, सब करते समय इन्होंने वो कविताएं गाने लगी। अब जो ये सब काम करते समय उन्हें अकेलापन लगता था, तो अब उन्हें लगा कि नहीं, ये सब करने उनको मजा आने लगा। जैसे भैंस चराते समय वो कविता को गा रहे हैं, अकेलापन होने के कारण उसे जोर जोर से भी गाते और कभी कभी गाते हुए वो नृत्य भी करने लगते, अर्थात नाचने भी लगते थे।
उसे कविता गाने की अपनी पद्धति विकसित की, मतलब धीरे धीरे उन्होंने अपने तरीके विकसित करना शुरू कर दिए ताकि कविताएं और ज्यादा प्रभावशाली होने लगे। वह अभिनय के साथ गाने लगा तथा अब उनके चेहरे पर कविता के भाव आने लगे। गा तो रहे थे, अब चेहरे पर भी जो है भाव आने लगे थे। मास्टर को लेखक का गायन अच्छा लगा और उसे छठी सातवीं कक्षा के बालकों के सामने गवाया। पाठशाला के एक समारोह में उसे गवाया। मास्टर स्वयं कविता रचते थे। तो अब क्या हुआ, जब इतना बढ़िया वो कविता गाने लगे तो उन्हें वार्षिक समारोह में दूसरी क्लासों के सामने भी उन्हें खड़ा करके कविता गायन कराया जाने लगा। उनके पास मराठी कवियों का संग्रह था, मतलब कि जो हमारे मास्टर थे वो खुद भी रचना करते थे और उनके पास जो मराठी कवि थे उनके कवियों का काव्य संग्रह था पूरी तरीके से। वे उन कवियों का संस्मरण भी सुनते थे, इस कारण अब वे कवि ही उसे आदमी लगने लगे थे। सौंदलगेकर स्वयं कवि थे। तो अब क्या था, कवि जब ये सारी जो कवि संग्रह जो मास्टर जी के पास था, अब जो हमारे जो लेखक थे वो पढ़ने लगे, उन्हें जो है बहुत अच्छा लगने लगा कि अब जैसे उनको महसूस हो रहा था कि वाकई मैं भी अब इंसान हो गया हूँ, भाई उनके अंदर भी प्रतिभा आ गई थी, तो उन्हें भी लगने लगा कि अब वाकई मैं भी एक मानव बन गया हूँ। तो जो क्या कहते हैं इनके मास्टर थे वो खुद भी रचना रखते थे, यानी कि अर्थात वो भी एक कवि ही थे। इस कारण लेखक को यह विश्वास हुआ कि कवि भी उनकी तरह से हाड़ मांस व क्रोध लोभ का मनुष्य होता है। लेखक को लगा कि वह स्वयं भी कविता कर सकता है। मास्टर के दरवाजे पर छाई हुई मालती की बेल पर एक कविता लिखी। लेखक ने मालती लता व कविता दोनों ही देखी थी। इससे उसे लगा कि वह अपने आसपास, अपने गांव, खेतों आदि पर कविता बना सकता है। भैंस चराते चराते वह फसलों पर फसलों व जंगली फूलों पर तुकबंदी करने लगा। वह उन्हें जोर से गुनगुनाता तथा मास्टर को दिखाता। अब क्या हुआ कि उन्हें लगने लगा कि अब उनके मास्टर जी भी कवि ही थे, तो उन्हें लगा कि नहीं, जो कवि होते हैं या लेखक होते हैं वो हमारी तरह होते हैं, हमारी तरह हार्ड मास के बने होते हैं, उन्हें भी गुस्सा आता है, खुशी महसूस होती है। तो उन्होंने बोला जब ये कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं। तो इन्होंने भी कोशिश करी। मास्टर जी के घर पे एक मालती की बेल, मालती का फूल होता है तो उसकी एक बेल थी, तो उसको देखकर उन्होंने कविता रची। वो कविता भाई उन्होंने अपने मास्टर को सुनाई, मास्टर बड़े खुश हुए। अब इस तरीके से जब उनको प्रोत्साहन मिला तो धीरे धीरे इन्होंने जंगल के फूलों पे, रास्तों पे, जानवरों पे, हर किसी पे तुकबंदी करनी शुरू कर दी और इस तरीके से वो धीरे धीरे कवि बनना शुरू हो चुके थे। कविता लिखने के लिए वह कागज व पेंसिल रखने लगे। अब क्या था, अब किसी भी समय कविता प्रकट हो जाती। अब धीरे धीरे अपने पास एक कागज और पेंसिल हमेशा रखते थे।
उनके ना होने पर वह लकड़ी के छोटे टुकड़ों से भैंस की पीठ पर रेखा खींचकर लिखा लिखता या पत्थर की शिला पर कंकड़ से लिख लेता। अब कागज पेंसिल नहीं होता तो क्या करते, लकड़ी का टुकड़ा उतारते, भैंस की पीठ पे लिख लेते, कंकड़ से किसी पत्थर पे लिख लेते। तो इस तरीके से जहां मिलता वो वहां पे कविता लिखना शुरू कर देते थे। कंठस्थ हो जाने पर उसे पोंछ देते और जब उन्हें वो अच्छी तरीके से कविता याद हो जाती तो उन सबको वो पोंछ के साफ कर दिया करते थे। वह अपनी कविता मास्टर जी को दिखाता। कभी कभी वह रात को ही मास्टर के घर जाकर कविता दिखाता। वे उसे कविता के शास्त्र के बारे में समझाते थे। अब जब कविता बना लेते तो मास्टर को दिखाते और कभी कभी तो वो रात में ही मास्टर जी के घर पहुंच जाते अपनी कविता दिखाने के लिए। अब कविता में अगर कोई त्रुटि होती यानी कोई गलती होती तो वो उसे समझाते कि कैसे लिखा जाता है। वे उसे छंद, अलंकार, शुद्ध लेखन, लय का ज्ञान कराते। कविता लिखते समय हमें ये सब चीजें ध्यान रखनी पड़ती हैं, कहाँ छंद है, कहाँ तुक लगेंगे, कैसी लय में आएगा, कौन सा अलंकार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन सभी का ज्ञान मास्टर जी धीरे धीरे लेखक को देने लगे थे। इस प्रकार वे उसे पुस्तक व कविता संग्रह देते। उन्होंने उसे कविता करने के अनेक ढर्रे सिखाए। इस प्रकार लेखक को मास्टर की निकटता मिली और उनकी मराठी भाषा में सुधार आने लगा। शब्दों का महत्व उनकी समझ में आने लगा। तो अब अब ये सारी चीजें मास्टर जी समझाते थे, साथ में उन्हें कुछ पुस्तकें भी देते थे कविता संग्रह की कि पढ़ो और समझो। मास्टर ने धीरे धीरे उनकी कविता लेखन की जो प्रतिभा थी उसको निखारा। धीरे धीरे उन्हें मराठी भाषा का ज्ञान हो गया, कविता को लय में पढ़ने आ गया। तो इस तरीके से जो एक आत्मकथ्यात्मक अंश हमारे सामने उपन्यास का प्रस्तुत किया गया था वो यहाँ पर समाप्त हुआ। किस तरीके से लेखक की जो पढ़ाई छूट गई थी, किस तरीके से उन्होंने कितनी मुश्किलों से उस पढ़ाई को शुरू किया, फिर धीरे धीरे वो किस तरीके से कवि बने, किस तरीके से मराठी भाषा उन्होंने सीखी, लय बंद छय बंद छंद युक्त जो कविताएं थी वो सभी करनी सीखी। इस छोटे से अंश में उन्होंने हमारे सामने रखी। खुद आनंद यादव जी ने इस अपनी जीवन कथा हमारे सामने रखी। तो इस तरीके से ये पार्ट यहाँ पर खत्म होता है। इसके अलावा हमारे पार्ट में और भी बहुत चीज़ें होती हैं जो आप नहीं ढूंढ पाते हैं, तो उनके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। और भी सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आपको बहुत ही चीज़ें ढूंढनी पड़ती हैं, एक्सप्लेनेशन देखने पड़ते हैं, आपको क्वेश्चन आंसर्स देखने पड़ते हैं, एक्सरसाइज होती हैं, तो बिल्कुल भी आपको उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है, magnet brains डॉट कॉम। जब आप उस पर जाएंगे तो आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें सारी क्लासेस मेंशन होंगी। तो आप जिस भी क्लास में पढ़ते हैं आपको बस वो क्लास क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने उस क्लास में जितने भी सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं वो आ जाएंगे।
तो आपको जिस भी सब्जेक्ट में डाउट है आप उस पर क्लिक करेंगे, जहां ये वॉच नाउ लिखा रहता है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस सब्जेक्ट के जितने भी बुक्स हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, सब सामने आ जाएंगे। तो जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है उस पर क्लिक करिए। क्लिक करते ही उस चैप्टर के अंतर्गत जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए गए हैं आपके सामने आएंगे, आपको उस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपके सामने आपका वीडियो आ जाएगा। उसको देखिए, अपने सारे डाउट्स क्लियर कीजिए। लेकिन हाँ, साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.